Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है StudyGlows पर और Daily Current Affairs के सेशन में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज के बहुत ही बेहतरीन सेशन को। मंथली रिवीजन अभी हम लोग सितंबर मंथ का लेकर चल रहे हैं। आपको पता होगा कि मंथली रिवीजन मैंने आप लोगों के लिए शुरू किया था मई मंथ से, तो मई का हम लोगों ने कवर किया, उसके बाद में जून का, फिर जुलाई का हम लोगों ने कवर किया, उसके बाद में अगस्त का, और अब चार से पांच रोज में हम लोग सितंबर मंथ का रिवीजन कंप्लीट करने वाले हैं। मैं कुछ सेशंस आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट लेकर आऊंगा जिसमें बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस को, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम लोग कवर करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, जिंदगी का एक फलसफा है, या तो आपको सफल होना है या फिर असफल होना है। असफल कोई भी व्यक्ति अपने मन से नहीं होना चाहता है। इसका मतलब ये हुआ कि आपका मन जो है वो हमेशा सफल होने के लिए प्रेरित करता है। तो कोई भी आप लोग दृढ़ निश्चय करते हैं तो उस पर आप लोगों को फर्म रहना है। कभी भी कैसी भी कंडीशन हो तो आप लोगों को पीछे नहीं हटना है। देखिए, जीवन जो है यानी कि लाइफ, वो एक बार मिलती है। जैसे अभी आप लोगों के साथ में ही मैं जो है वो अभी मेंस का एग्जाम देने जा रहा हूं। मैंने भी कई सारे फेलियर जो हैं वो अपने जीवन के अंदर फेस किए हैं और अब इस बार मैं आप लोगों के साथ में मेंस का एग्जाम देने जा रहा हूं। लेकिन आप लोगों ने देखा होगा कि करंट अफेयर का सेशन दिवाली के दिन भी मैं आप लोगों के लिए लेके आया था। मेरी तरफ से कोई भी डिले नहीं हुआ। हर दिन मैं आप लोगों के लिए सेशन प्रोवाइड कराता हूं। तो मेरे से जो भी कोशिश हो पाती है वो मैं आप लोगों के लिए करता हूं, लेकिन आप लोग अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी से पीछे हट जाते हैं। आप लोग सेशन को लाइक नहीं करते और शेयर करना तो बहुत दूर की बात है, लेकिन मैं अपनी ड्यूटीज बखूबी निभाता रहूंगा। चलिए, आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, जो भी Queries है मुझे पूछ सकते हैं। इसके साथ में ही दीपक इंदौरा ऑफिशियल पर आप लोगों को लेक्चर की pdf विद आंसर प्रोवाइड कराई जाती है। जो भी क्वेश्चंस हम लोग कवर करते हैं उनका क्विज आप लोगों को जरूर अटेम्प्ट करना चाहिए। मेरे द्वारा भी इसमें समय दिया जाता है क्विज को अपलोड करने के लिए, तो आप लोग जो है वो इस पर रेगुलर रहिए। सबसे पहले हम लोग एक बहुत ही बेहतरीन न्यूज के बारे में बात करेंगे। रिसेंटली आपको पता है कि दिव्या दत्ता के द्वारा ये अनाउंस किया गया था कि मैं एक नई बुक जो है उसको लॉन्च करूंगी। सबसे पहले बुक का नाम आप लोग को पता होना चाहिए, नाम है the stars in my sky, यानी कि मेरे आकाश के अंदर कितने तारे हैं। और इन्होंने अपनी जर्नी के अंदर जो भी स्ट्रगल फेस किए हैं उनको इस बुक के अंदर समाहित किया है। रिसेंटली जावेद अख्तर और इनकी जो वाइफ है शबाना आजमी, इनके द्वारा ये बुक रिसेंटली लॉन्च की गई है। नाम जरूर याद रखना आप लोग, इस बुक का नाम है the stars in my sky. Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हम लोग अगली न्यूज की तरफ। न्यूज आप लोग देख सकते हैं कि विश्व के सबसे अमीर व्यक्ति एलोन मस्क जो हैं, इन्होंने रिसेंटली दो दिन के अंदर 50 बिलियन डॉलर्स का जो लॉस है वो सहा है। मतलब हम लोग कह सकते हैं कि जनवरी 2021 के अंदर ये विश्व के सबसे रिचेस्ट पर्सन थे और अब जो है, हो सकता है कि इनकी रैंक जो है वो नीचे गिर जाए। तो रिसेंटली एक ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के द्वारा ये बताया गया है कि इन्होंने पिछले दो दिन के अंदर इतना बड़ा लॉस सहा है कि पूरे इतिहास में इतना बड़ा लॉस जो है वो किसी ने नहीं सहा होगा। इसके चलते ये अब रिच लिस्ट की कैटेगरी के अंदर थोड़ा नीचे आ सकते हैं। ये इतना बड़ा झटका इनको लगा क्यों है? देखिए, शेयर मार्केट के अंदर इनके जो शेयर्स हैं वो काफी डाउन हुए हैं, जिसके कारण इनको ये झटका लगा है। तो एलोन मस्क जो हैं वो एक ऐसे शेर के जैसे हैं, यदि ये कुछ चिंताएँ इनके मस्तिष्क पर आप लोगों को दिखाई दे रही हैं तो हो सकता है कि आगे आने वाले समय में यही दिमाग जो है वो इनको वापस से विश्व का सबसे रिचेस्ट पर्सन बना सकते हैं। तो इस शेर के दिमाग में क्या चल रहा है कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। तो आप लोग भी इसकी तरह ही बनने की कोशिश कीजिए। एक स्टोरी मैंने इनकी पढ़ी थी कि ये जो है इन्होंने अपने मिशन के लिए पूरी अपने जो एसेट्स थे उनको बेच दिया था। यहाँ तक कि ये ऑफिस के अंदर ही सोने लग गए थे, घर वर सब कुछ बेच दिया था। तो अपनी सक्सेस के पीछे जब भी कोई इंसान अपनी हर चीज को दाव पर लगाने की सोच लेता है तो सफलता जो है वो उसके कदमों में होती है। अगली बात हम लोग करेंगे इंडियन इकोनॉमी की। भारत की जो अर्थव्यवस्था है ये पूरे विश्व के अंदर सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी अब बनने जा रही है और ये बताया गया है फाइनेंस मिनिस्ट्री की एक रिपोर्ट के अंदर। लेकिन ये पॉसिबल कैसे हुआ है? देखिए, इकोनॉमी का एक सीधा सा फंडा है कि अर्थव्यवस्था के अंदर दो चीजें होती हैं, एक तो होती है आपकी डिमांड और दूसरी होती है सप्लाई। तो जब डिमांड और सप्लाई दोनों इक्वल होती हैं तो उस कंडीशन के अंदर किसी भी देश की इकोनॉमी जो है वो हाईएस्ट ग्रो करती है। लेकिन हम लोग बात करें कोविड 19 पेंडेमिक की, तो उस समय डिमांड जो थी वो बिल्कुल डाउन चली गई और जो सप्लाई थी वो उसी कदर बनी हुई। तो सप्लाई जो थी जब उसी कांस्टेंट कांस्टेंट पोजीशन के अंदर थी, लेकिन डिमांड जो थी वो डिक्रीज हुई, तो इसके चलते हुए इकोनॉमी जो थी उसको काफी लॉस हुआ। लेकिन जैसे ही भारत के अंदर वैक्सीनेशन ड्राइव शुरू हुई 16 जनवरी 2021 को, उसके बाद से डिमांड जो थी वो भी बढ़ने लगी। तो कहीं ना कहीं जो वैक्सीनेशन है इसने भी भारत की इकोनॉमी को काफी बूस्ट किया है। इससे भारत के अंदर एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुआ, इसके कारण भारत के अंदर इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो देखी गई। तो वैक्सीनेशन जो है इसने भी भारत की इकोनॉमी में बहुत ही बेहतरीन योगदान निभाया है। तो डिमांड और सप्लाई का ये मैकेनिज्म आप लोगों को समझने की जरूरत है।
बढ़ते हम लोग अगली न्यूज की ओर। रिसेंटली इंडिया और यूएस के बीच में एक डायलॉग जो है वो कंडक्ट करवाया गया है जो कि डिफेंस को लेकर है। देखिए, भारत और यूएस काफी अच्छे मित्र हैं, लेकिन यूएस पे कुछ ज्यादा भरोसा करना ये एक अच्छी बात नहीं है। लेकिन रिसेंटली ये देखा जा रहा है कि भारत जो है वो यूएस की ओर कुछ ज्यादा ही बिलीव करने लग गया है, लेकिन यूएस जो है वो कब पलटी मार जाए इसका कोई भरोसा नहीं है। इसीलिए भारत जो है वो नॉन अलाइंड एक सोच रखता है, किसी भी पक्ष की तरफ वो झुकता नहीं है और उसका रिजल्ट ये रहता है कि इंडिया को कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के जैसे सिनेरियो के अंदर भी बड़ा इकोनॉमिक लॉस जो है वो नहीं झेलना पड़ता। तो रिसेंटली इंडिया और यूएस के बीच में एक डायलॉग कंडक्ट करवाया गया है जो कि डिफेंस टेक्नोलॉजी के लिए है। यहाँ पर टोटल चार सेक्टर्स के ऊपर काम किया जाएगा, जिसमें सबसे पहला है जो कि थल सेना से रिलेटेड है, मतलब यहाँ पर जितनी भी मिलिट्री है उसके लिए डिफेंस इक्विपमेंट भारत और यूएस के बीच में शेयर किए जाएंगे। इसके साथ में ही एयर और एयरक्राफ्ट कैरियर जो है वो टेक्नोलॉजी भी between India and US transfer की जाएगी। तो ये एग्रीमेंट जो है वो बहुत ही यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली आपको पता होगा कि इंडिया और फ्रांस के बीच में इंडो पैसिफिक को लेकर भी एक ट्रीटी जो थी वो साइन हुई थी। तो भारत और फ्रांस के बीच में भी रिसेंटली काफी अच्छे रिलेशंस यहाँ पर मेंटेन किए जा रहे हैं। अगली न्यूज की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। मनसुख मंडाविया काफी ज्यादा मुझे यहाँ पर अट्रैक्ट किया इस नेम प्लेट के अंदर। देखिए, जब हम लोग किसी छोटे पद पर होते हैं, छोटे पद का मीन्स है हम लोग पार्षद बन गए, एमएलए बन गए, है ना। तो वैसे एमएलए का पद भी छोटा नहीं होता, लेकिन कोई छोटे ऑफिसर हम लोग बनते हैं तो मान लीजिए कि ऑफिसर का नाम है विपिन गुप्ता, तो विपिन गुप्ता नीचे लिख देंगे फलाना फलाना ऑफिसर डिपार्टमेंट वगैरह सारे स्टार्स वहां पे लगा देते हैं। लेकिन यहाँ पर पद कितना बड़ा है और केवल नेम प्लेट पे लिखा हुआ है मनसुख मंडाविया, तो यहाँ पर नाम ही काफी है। तो 96 कंट्रीज जो हैं इन्होंने इंडिया के कोविड वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को एक्सेप्ट किया है और ये कहा गया है हेल्थ मिनिस्टर के द्वारा। रिसेंटली आपको पता होगा कि कोवैक्सीन, भारत की जो वैक्सीन है, इसको अप्रूवल दिया गया था WHO के द्वारा और इसके बाद इंटरनेशनली अब इसको अप्रूवल मिल चुकी है। तो according to the ministry, the international travel vaccination certificate में also be accessed by CoWIN. तो यहाँ पर कोविन ये जो ऐप है, यानी कि यहाँ पर साइट पर जो भी सर्टिफिकेट्स अवेलेबल करवाए जाएंगे वो सभी नागरिकों के लिए यहाँ पर वैलिड रहेंगे टोटल 96 कंट्रीज के लिए।
चलिए बढ़ते हैं, अगली न्यूज़ बहुत ही बेहतरीन है। प्रधानमंत्री मोदी इसमें मुस्कुराते हुए दिखाई दे रहे हैं। Recently ISSF world shooting championship Poland के अंदर आयोजित की गई है। वहाँ पर भारत के कई खिलाड़ियों के द्वारा मेडल जीते गए हैं, जिनमें नाम है मनु भाकर, राही सरनोबत, सौरभ चौधरी और अभिषेक वर्मा। इनके द्वारा मेडल जीते गए हैं और ये पोलैंड के अंदर आयोजित करवाई गई है। तो पहले तो जगह का आप लोगों को नाम याद रखना है और प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेट किया गया है। तो जिस देश का प्रधानमंत्री इतना प्रतिभावान हो कि वो हर एक छोटी सी छोटी घटना पर भी नज़र रख रहा है, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं पैट्रियोटिज्म जो है वो सीखने को मिलता है। अभी आप लोगों ने एक सिद्धांत सर का लेक्चर ज़रूर देखा होगा, उसमें यह बताया है कि 2024 के अंदर प्रधानमंत्री मोदी को कोई हिला नहीं सकता है। आप लोग ज़रूर देखना। और मेरे द्वारा एक आरबीआई के ऊपर लेक्चर लिया गया है जिसमें हैकाथॉन की बात की गई है। वो हैकाथॉन वहाँ पर रजिस्टर 15 नवंबर से किया जा सकता है और 40 लाख रुपए का इनाम है। उस वीडियो को आप लोग ज़रूर देखना, काफ़ी नॉलेजेबल है और एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ़ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं 11 नवंबर के Daily Current Affairs को, जो कि आपके हर एग्ज़ाम में बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम में आने वाला है। पहला क्वेश्चन देखिए, पद्मश्री पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला फुटबॉलर कौन बनी है? देखिए, पद्मश्री जो है वो भारत का फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। तो यहाँ पर डी इज़ करेक्ट आंसर. ओइनाम बेम बेम देवी जो है इनको पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। एक सेपरेट लेक्चर जो है वो मैंने पद्मश्री अवार्ड्स पे भी बनाए हैं, तो उसमें आप लोग देखोगे कि राष्ट्रपति भवन के अंदर कालीन पर कुछ बड़ी बड़ी हस्तियाँ जो है, बड़ी बड़ी हस्तियाँ इनको कहेंगे, जो कि नंगे पैर जो उस कालीन पर जो है वो पद्म अवार्ड लेने के लिए पहुँची थी। तो यहाँ पर बेम बेम देवी जो हैं ये पहली भारतीय महिला फुटबॉल बनी है जिनको पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। मणिपुर से इनका संबंध है। मणिपुर ने भारत को कई सारे एथलीट जो हैं वो दिए हैं, स्पोर्ट्स पर्सन दिए हैं। मीराबाई चानू की हम लोग बात करें, एमसी मैरीकॉम की बात करें और ये बैम बैम देवी, ठीक है। इन ये क्या है कि फुटबॉल जो टीम है इसकी कैप्टन भी ये रह चुकी हैं। जब आप लोग नेट पे सर्च करेंगे तो आप लोग पाएँगे कि इनके पेज जो है वो काफी भरे हुए हैं, काफी ज्यादा इनके बारे में, इनके करियर के बारे में बताया गया है और इनको कहा जाता है दुर्गा ऑफ इंडियन फुटबॉल। तो दुर्गा जो है वो हर विघ्न का नाश करती है, तो ठीक उसी प्रकार इंडियन फुटबॉल टीम के अंदर कोई भी परेशानी हो, गोल करना हो, किसी खिलाड़ी के चोट लग गई हो, तो हर तरीके से हैंडल करना ये जानती हैं, इसीलिए इनको कहा जाता है दुर्गा ऑफ इंडियन फुटबॉल। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इनका जन्म 4 अप्रैल 1980 को हुआ था, इम्फाल जो कि मणिपुर की कैपिटल है। हाइट ज़्यादा नहीं है, पाँच फुट दो इंची है और ये खेलती है किसके लिए? मणिपुर पुलिस स्पोर्ट्स क्लब के लिए खेलती है। टाइमलाइन पर हम लोग थोड़ा सा गौर करना चाहेंगे। 1988 के अंदर इन्होंने अपना करियर शुरू किया था और करियर शुरू करने के बाद 2010 के अंदर 11वें साउथ एशियन गेम्स के अंदर इन्होंने एज ए कैप्टन की भूमिका निभाई थी, जो कि बांग्लादेश के अंदर आयोजित हुए थे। 2014 के अंदर भी इन्होंने काफ़ी अच्छा जो था वो अपना पार्टिसिपेशन दिखाया था, लेकिन 2017 इनके लिए गोल्डन ईयर साबित हुआ और अर्जुन अवार्ड से इन्हें सम्मानित किया गया by the ministry of youth affairs and sports. 2017 के अंदर ही she was appoint as a manager of Eastern Sports Union in 2017। तो ये भी इनके लिए यानी कि 2017 का जो साल है वो इनके लिए गोल्डन टाइम पीरियड यहाँ पर साबित हुआ है। चलिए, तो इनके बारे में हम लोग देख ही चुके हैं। तो ये पहली भारतीय महिला फुटबॉलर है और कुल सातवीं महिला ये बन चुकी है जिनको राष्ट्रपति के द्वारा पद्मश्री अवार्ड दिया गया है। मणिपुर की यदि हम लोग बात करें तो काफी ज्यादा स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर स्थित है बिटवीन इंडिया एंड म्यांमार, लेकिन काफी हाई टेरेंस यहाँ पे होने के कारण, हाई एल्टीट्यूड यहाँ पे होने के कारण पूरा पहाड़ी क्षेत्र से मणिपुर जो है वो घिरा हुआ है और इसी के चलते म्यांमार से कई संगठन के सदस्य जो है, यानी कि आतंकवादी संगठन जो है, उनके सदस्य मणिपुर के रास्ते से, मिजोरम के रास्ते से भारत के अंदर प्रवेश कर जाते हैं। तो मणिपुर काफी स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर स्थित है। हम लोग बात करें केबुल लामजाओ, काफी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, याद रखना इसको। केबुल लामजाओ नेशनल पार्क जो है वो लोकटक झील के ऊपर स्थित है। ये एक तरीके से वेटलैंड भी हम लोग कह सकते हैं। यहाँ पर आप लोग जो ये राउंड राउंड देख रहे हैं यहाँ पर, ये जो है वो मछली पकड़ने के लिए, फिश जो है, फिश मछली पकड़ने के लिए यहाँ पर ये जगह बनाई गई है और पूरा जो है वो पूरी तरीके से पानी से घिरा हुआ है और जिस झील के ऊपर ये स्थित है वो है यहाँ पर लोकटक झील, यहीं पर स्थित है भारत का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क केबुल लामजाओ, इसको कहते हैं तैरता हुआ नेशनल पार्क। चारों तरफ जो है वो पानी ही पानी है पूरे नेशनल पार्क के अंदर। चलिए बढ़ते हम लोग आगे। Top four highest civilian award कौन कौन से हैं? जैसे भारत रत्न की हम लोग बात करें तो भारत का सबसे फर्स्ट हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। सेकंड नंबर पर आता है पद्म विभूषण, थर्ड नंबर पर आता है पद्म भूषण और फोर्थ नंबर पर आता है पद्मश्री। तो चारों हम लोगों ने यहाँ पर देख लिए हैं। क्या मुझे आप लोग ये बता सकते हैं कि पद्म विभूषण कुल कितने लोगों को दिया गया है? वापस से रिपीट करता हूं, 2021 में पद्म विभूषण कुल कितने लोगों को दिया गया है और जापान के जो प्रधानमंत्री यानी कि पूर्व प्रधानमंत्री फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको किस क्षेत्र के अंदर दिया गया है, ये भी मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मैक्सिको सिटी ग्रैंड प्रिक्स का खिताब किसने जीता है? तो मैक्स वेस्टेपन जो है, इनके द्वारा ये खिताब जीता गया है। ये मर्सिडीज के सॉरी रेड बुल के ये ड्राइवर है और बेल्जियम से इनका संबंध है। कई सारे खिताब जो हैं इन्होंने जीते हैं। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं बेल्जियम के रहने वाले हैं और रेड बुल के लिए ये ड्राइव करते हैं फॉर्मूला वन रेस को। टॉप फाइव हम लोग ग्रैंड प्रिक्स को देख सकते हैं। ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स जो है वो मैक्स वेरस्टैपेन के द्वारा जीती गई है। इटालियन जो है वो डैनियल रिकार्डो। फिर आप लोग देख सकते हैं डच ये जीती गई है मैक्स वेरस्टैपेन के द्वारा। तो यहाँ पर दो, एक, दो और यहाँ पर तीन आप लोग देख सकते हैं। बुल्गेरियन, ऑस्ट्रेलियन और डच, ये तीनों के तीनों द्वारा, इनके द्वारा जीती गई हैं। लुइस हैमिल्टन ने जीती है ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2021 को। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में रखना। रिसेंटली क्या हुआ है कि यूनेस्को के द्वारा टोटल 49 सिटीज़ जो है वो वर्ल्ड वाइड अक्रॉस वर्ल्ड जो है वो अनाउंस की गई है क्रिएटिव सिटीज़ के लिस्ट के अंदर और भारत का एकमात्र शहर जो है श्रीनगर इसके अंदर शामिल हुआ है। श्रीनगर को किस कैटेगरी में रखा गया है? आर्ट एंड क्राफ्ट की कैटेगरी में रखा गया है, ये आप लोग ज़रूर याद रखना। यूनेस्को के द्वारा ये लिस्ट जो है वो जारी की गई है। आप लोगों को यदि करंट अफेयर अच्छा लग रहा है तो सेशन को लाइक करना है, भूलना नहीं है। शेयर आप लोग करेंगे या नहीं, ये आप लोगों पे डिपेंड करता है। मैं आप लोगों के ऊपर इस चीज को छोड़ देता हूं। Srinagar has been included in the UNESCO creative cities network folk art category. तो कैटेगरी आप लोग जरूर याद रखना है इसके अंदर, ठीक है, क्योंकि श्रीनगर तो आप लोग को याद रहेगा, लेकिन जब वो कैटेगरी को पूछेगा तो फिर आप लोगों को कंफ्यूज यहाँ से कंफ्यूजन यहाँ से हो सकता है। नेक्स्ट देख सकते हैं यूनेस्को की फुल फॉर्म है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. Establish किया गया था 16 नवंबर 1945 को। हेडक्वार्टर्स है पेरिस फ्रांस के अंदर। प्रेसिडेंट है ऑड्रे अजोले। देखिए जितनी भी यूएन से संबंधित संस्थाएँ हैं उनको सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में ही एस्टेब्लिश किया गया है, क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि बायपोलर कंट्रीज जो थी वो डिवाइड हो चुकी थी आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर, और यूएसए ये चाहता था कि मैक्सिमम कंट्री जो है वो यूएसए की तरफ झुकी रहे, यूएसए की तरफ अलाइन रहे। इसलिए जितनी भी संस्थाएँ हैं इंटरनेशनल लेवल पर वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद यूएसए की मदद से ही उनकी स्थापना हो पाई है। या तो यूएसए है या फिर यूरोप की कई डेवलप्ड नेशन जो हैं वो इसके अंदर शामिल थे। अगला क्वेश्चन देखिए कि कल हम लोगों ने बात की थी सेवेंटी फर्स्ट जो चेस ग्रैंड मास्टर बने हैं संकल्प गुप्ता, लेकिन आज हम लोग बात करने वाले हैं बहत्तरवें चेस ग्रैंड मास्टर जो कि बने हैं कौन? यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मित्राब गुहा जो है, वो यहाँ पर बहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं। तो मित्राब गुहा का संबंध कोलकाता से है और सर्बिया के अंदर आयोजित शतरंज टूर्नामेंट के दौरान तीसरा और अंतिम ग्रैंड मास्टर नॉर्म्स हासिल करके भारत के बहत्तरवें ग्रैंड मास्टर जो है, ये बन चुके हैं। इकहत्तरवें की तो हम लोगों ने कल बात की थी, संकल्प गुप्ता इनका नाम था। इंटरनेशनल चेस फेडरेशन जो है, इसको वर्ल्ड चेस फेडरेशन भी कहा जाता है। फाउंड किया गया था 20 जुलाई 1924 को। अच्छा 1924 से क्या क्लिक करता है कि आपको? देखिए, एडवर्थ कमेटी एडवर्थ कमेटी जो है, इसका गठन किया गया था और इसी के आधार पर आम बजट और रेल बजट को अलग किया गया था। याद है कुछ आप लोगों को? कमेंट सेक्शन में बताइए यदि याद आ रहा है तो। अच्छा क्या मुझे आप लोग ये बता सकते हैं कि कौन से वर्ष रेल बजट और आम बजट को एक दूसरे के अंदर मर्ज कर दिया गया था? तो ये मर्जर जो था, ये कौन से ईयर के अंदर हुआ था? ऑप्शन है 2016, 2017, 2018 या फिर 2019। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। हेडक्वार्टर्स है लुजैन स्विट्जरलैंड के अंदर, प्रेसिडेंट हैं यहाँ पर आर्काडी देवोर्कविच, ठीक है। तो वॉर्कविच जो है ये थोड़े से नाम अटपटे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, श्रमिक मित्र योजना किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई है? तो दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी है, इसके द्वारा ही श्रमिक मित्र योजना जो है वो शुरू की गई है। यहाँ पे होगा क्या कि दिल्ली सरकार ने निर्माण कार्यों में, यानी कि जितने भी निर्माण कार्यों के अंदर मजदूर लगे हैं, श्रमिक लगे हैं, उनको लाभ दिलाने के लिए, सरकारी योजनाओं का लाभ दिलाने के लिए ही योजना जो है वो शुरू की गई है। इस योजना का उद्देश्य श्रमिकों को समय पर लाभ प्रदान करना है। इस योजना के तहत 700 से 800 श्रमिक मित्र तैयार किए जाएँगे, मतलब वॉलंटियर जो हैं वो बनाए जाएँगे। इसको जिला, विधानसभा और वार्ड समन्वयक के रूप में भी काम करेगा। अगला देखिए आप लोग, बुक्स जो हैं वो आजकल एग्जाम में बहुत ही रैपिडली पूछी जा रही हैं। बुक का नाम है not just cricket a reporter's journey journey. तो यहाँ पर ये बुक जो है वो प्रदीप मैगजीन की द्वारा लिखी गई है। प्रदीप मैगजीन के द्वारा लिखित पुस्तक not just cricket a reporter's journey दिसंबर 2021 में रिलीज होने जा रही है। मतलब अब जो है इसको रिलीज दिसंबर 2021 के अंदर ये रिलीज होगी और इसमें as a journalist Pradeep magazine जो है वो भारतीय क्रिकेट के जीवन के जितने भी अनुभव हैं, चाहे वो सोशल हो, पॉलिटिकल हो या फिर जितने भी उतार चढ़ाव आए हैं इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमी, वो सारे जो है वो इन्होंने इस किताब के अंदर कवर किए हैं। इसके साथ में इन्होंने मैच फिक्सिंग से रिलेटेड जितनी भी घटनाएँ हुई हैं उनको भी इसमें कवर किया है। तो प्रदीप मैगजीन एक क्रिकेट लेखक, स्तंभकार और the Pioneer India Today e paper और हिंदुस्तान टाइम्स के पूर्व खेल संपादक भी रह चुके हैं। तो सारी जानकारी उनके बारे में आप लोग इसको जरूर देखिएगा।
टॉप फाइव बुक्स की यदि हम लोग बात करें तो नौ द एंटी नेशंस ये बुक जो है वो आर एस एन सिंह के द्वारा लिखी गई है। गिल्ली डंडा टू गोल्फ ये किताब राम वर्मा के द्वारा लिखी गई है, ऑथर है इसके। A new silk road India China and the geopolitics of Asia बहुत इंपॉर्टेंट बुक है किंगशुक नाग के द्वारा। आप लोग इसको इंपॉर्टेंट लगाना ना, अपनी डायरी के अंदर इसको ज़रूर नोट करना। बिकॉज़ इंडिया कम्स फ़र्स्ट ये किताब जो है वो राम माधव के द्वारा लिखी गई है। Advantage India the story of Indian tennis Anindya Dutta के द्वारा ये किताब लिखी गई है। तो टॉप फाइव बुक्स के बारे में आप लोग को ज़रूर पढ़ना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में कर्नाटक सरकार ने मुंबई कर्नाटक क्षेत्र, देखिए काफ़ी डिस्प्यूटेड ये थोड़ा सा एरिया रहता है, इस क्षेत्र का नाम बदलकर अब कर दिया गया है कित्तूर कर्नाटका, इसका नाम बदलकर कर दिया गया है। कई डिस्ट्रिक्ट जो है वो इसमें शामिल होते हैं, जैसे धारवाड़ है, बेलगावी है, कन्नड़ है, जयपुरा है, बगलकोट है, गडाग है, हावेरी है। तो इस क्षेत्र के अंदर सात ज़िले जो हैं वो टोटल शामिल होते हैं और अब इसका नाम जो है वो बेलगामी ज़िले के ऐतिहासिक तालुका के नाम पर रख दिया गया है। यहाँ पर रानी चेन्नम्मा हुई थी 1778 से 1829 तक इनका शासन था और इन्होंने अंग्रेज़ों से लड़ाई लड़ी थी और अंग्रेज़ों से लड़ाई लड़ते हुए ही अपनी जान जो थी वो इन्होंने यहाँ पर दाव पर लगाई थी, शहीद हुई थी। ठीक है, अब ऐसा डिसीज़न क्यों लिया गया है, ये भी तो अपने आप में क्वेश्चन है। डिसीज़न इसलिए लिया गया है क्योंकि ये जो सात डिस्ट्रिक्ट आप लोग देख रहे हैं, इनको लेकर कर्नाटका और महाराष्ट्र के बीच में कई बार जो है वो डिस्प्यूट देखा जाता है। तो कर्नाटक के कानून व विधायी मामलों के मंत्री जैसी मधुस्वामी ने सोमवार को राज्य मंत्रिमंडल की बैठक के बाद यह जानकारी दी कि कर्नाटका का महाराष्ट्र के साथ सीमा विवाद और इसे देखते हुए कर्नाटक सरकार का यह कदम उठा रही है। नेक्स्ट देखिए, चीफ ऑफ़ डिफेंस स्टाफ आप लोग को पता है बिपिन रावत हैं। 12 नवंबर 2021 को किस राज्य में कौन कौन 2021 का उद्घाटन करेंगे? तो केरल के अंदर रिसेंटली वहाँ की लोकल पुलिस की मदद से यहाँ पर इसका उद्घाटन किया जाएगा और इसकी थीम क्या है? इंप्रूव, अडेप्ट एंड ओवरकम। तो केरल पुलिस के द्वारा इसका आयोजन किया जा रहा है। नाम आप लोग ज़रूर याद रखिएगा। और ये जो प्लेटफॉर्म है ये लगभग तेरह साल पुराना पुराना प्लेटफॉर्म है जो कि किसी भी इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड कराने के लिए, किसी डेटा को सिक्योर करने के लिए, जो भी ट्रेनिंग्स हैं, अवेयरनेस प्रोग्राम्स हैं, वो चलाने के लिए ये प्लेटफॉर्म जो है वो निर्मित किया जाता है। ठीक है, तो बिपिन रावत जो है इन्होंने इसका उद्घाटन किया है। नेक्स्ट देखिए, which state has been rank first in logistic performance index 2021? तो यहाँ पर गुजरात, देखिए यहाँ पर लॉजिस्टिक्स की बात की जा रही है तो गुजरात आप लोग इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं क्योंकि गुजरात जो है इसकी सबसे लंबी तट रेखा है, कोस्टल लाइन है और इसी के चलते लॉजिस्टिक जो है एक्सपोर्ट और इंपोर्ट वो यहाँ पर सबसे ज्यादा होता है।
केवल यहाँ पर कोस्टल लाइन ज़्यादा लंबी होने से ही फ़र्क नहीं पड़ता, यहाँ पर ज़्यादा फैसिलिटीज़ प्रोवाइड जो है वो भी गुजरात के द्वारा करवाई जाती है, चाहे वो इन टर्म्स ऑफ़ टेक्नोलॉजी की बात करें या फिर गवर्नमेंट हेल्प की हम लोग बात करें। तो लॉजिस्टिक के मामले में गुजरात जो है इसने प्रथम स्थान हासिल किया है। नेक्स्ट हम लोग देख सकते हैं कि 21 राज्यों की सूची में पहले स्थान पर गुजरात आया है, उसके बाद में हरियाणा है, पंजाब है, तमिलनाडु है और फिर महाराष्ट्र का स्थान है। उत्तर प्रदेश पहले तेरहवें स्थान पे था, अब जो है वो छठे स्थान पर आ गया है। इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य यह है कि जो व्यापार होता है या हम लोग कहें इंपोर्ट या एक्सपोर्ट की बात की जाती है तो उसमें कैसे भी करके न्यू इनोवेशंस को इंप्लीमेंट किया जाए, लेन देन जो होता है उसको डिजिटली करवा कर सिक्योर किया जाए, सेफ किया जाए। और यदि हम लोग केंद्र शासित प्रदेशों की सूची में देखें यूनियन टेरिटरी के, तो जम्मू कश्मीर इस सूची के अंदर सबसे ऊपर बना हुआ है। वहीं केंद्र शासित प्रदेश की सूची के अंदर दिल्ली को शीर्ष स्थान मिला हुआ है। ठीक है, तो यूनियन टेरिटरी के लिस्ट के अंदर दिल्ली जो है उसने फ़र्स्ट पोजीशन हासिल की है। पहली रिपोर्ट 2018 के अंदर जारी की गई थी। पिछले साल कोविड 19 की महामारी के कारण ये रिपोर्ट जो थी वो रिलीज़ नहीं की गई थी। ठीक है, तो जब 2018 के अंदर पहली बार रिलीज़ हुई तो 2018 और 2019 दोनों ही बार जो है वो गुजरात ने प्रथम यानी कि फ़र्स्ट पोजीशन यहाँ पर हासिल की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि Tenzing Norgay national adventure award 2020 से सम्मानित किसे किया गया है? तो रिसेंटली जो है वो प्रियंका मोहिते को यहाँ पर सम्मानित किया गया है। बेसिकली कई सारी कैटेगरीज के अंदर यहाँ पर सम्मानित किया गया है। टोटल सात जो हैं वो अलग अलग कैटेगरीज हैं जिसमें यहाँ पर सम्मानित किया गया है। तो पहले ही हम लोग कैटेगरी देखते हैं, भूमि साहसिक, तो प्रियंका मंगेश मोहिते जो है इनको सम्मानित किया गया है। फिर जय प्रकाश कुमार, कर्नल अमित बिष्ट, शीतल श्रीकांत विश्वनाथ, लेफ्टिनेंट कर्नल सर्वेश धड़वाल और जय किशन जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से यहाँ पर सम्मानित किए गए हैं। चलिए सितंबर के हम लोग करंट अफेयर को रिवाइज कर लेते हैं। देखिए डेली करंट अफेयर तो हम लोग कवर कर ही रहे हैं, इसके साथ में ही हम लोग सितंबर के करंट अफेयर को रिवाइज कर लेते हैं। जो आप लोग आप लोगों ने सितंबर में पढ़ा है तो आप लोग इसमें जरूर चेक किया करो कि कितने क्वेश्चन आप लोगों के राइट होते हैं, कितने क्वेश्चन आप लोग को पहले से आते हैं। विद्यांजलि पोर्टल जो है वो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा यहाँ पर लॉन्च जो है वो किया गया था। डी करेक्ट आंसर होगा। तमिलनाडु के नए राज्यपाल आर एन रवि बनाए गए हैं। बिज़नेस ब्लास्टर्स कार्यक्रम किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने लॉन्च किया था? तो दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। भारतीय मूल के पहले ऑस्ट्रेलियाई सुप्रीम कोर्ट के जज जो हैं वो हेमंत धनजी बने हैं। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या आप लोग मुझे ये बता सकते हैं कि पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में पहली महिला जज कौन सी नियुक्त हुई थी? वापस से रिपीट करता हूँ, क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्ज़ाम में, गौर कीजिएगा, गौर फरमाइएगा। पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में महिला न्यायाधीश बनने वाली पहली महिला जो है वो कौन बनी है?
नेक्स्ट देखिए, भारत का पहला न्यूक्लियर मिसाइल ट्रैकिंग जहाज़ लॉन्च होगा, उसका नाम रखा गया है INS Dhruv. C correct answer है। केंद्र ने किस राज्य के एनएससीएन निक्की ग्रुप को जो है वो संघर्ष विराम समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो नागालैंड से इसका संबंध है। ए यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पुणे और बेंगलुरु में ऑर्गेनिक आउटलेट का उद्घाटन किया है? तो ए इसका करेक्ट आंसर है मणिपुर। हाल ही में टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस के द्वारा किस खिलाड़ी को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो ए करेक्ट आंसर है नीरज चोपड़ा। तेलंगाना भाषा दिवस जो है वो 9 सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। हाल ही में केंद्र सरकार ने किसे आयकर अपीलीय अधिकरण का कार्यवाहक अध्यक्ष चुना है? तो यहाँ पर बी जो है वो करेक्ट आंसर रहेगा। और रिसेंटली राजस्थान के पीसीएस के अंदर ये एग्ज़ाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जा चुका है, एक स्टेटमेंट में दिया गया था, तो बी जो है ये इसका करेक्ट आंसर रहेगा जीएस पन्नू। 10 नवंबर के हम लोग करंट अफेयर को रिवाइज कर लेते हैं। भारत में पहले open air rooftop drive in movie theatre का उद्घाटन मुंबई के अंदर किया गया है। भारत के इकहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर संकल्प गुप्ता बने हैं, बेहतरवीं भी बन चुके हैं, आप लोगों को पता है। अंतर्राष्ट्रीय रेडियोलॉजी डे जो है वो 8 नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। विदेशी मुद्रा भंडार में भारत का स्थान चौथा बन चुका है और पहले स्थान पर चाइना है। सारा टेलर जो है वो पुरुष फ्रेंचाइजी क्रिकेट की पहली महिला कोच बनी है। यह किस देश से है? तो इनका संबंध जो है वो इंग्लैंड से है। The cinema of Satyajit Roy, ये किताब जो है वो भास्कर चट्टोपाध्याय के द्वारा लिखी गई है। 400 विकेट लेने वाले टी ट्वेंटी के अंदर अफ़गानिस्तान के राशिद खान जो हैं वो बन चुके हैं। चीन की स्पेस वॉक करने वाली पहली महिला अंतरिक्ष यात्री जो है वो वैन येपिंग बनी है। कौन सा देश हरित परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए विश्व बैंक को इंडिया ग्रीन गारंटी प्रदान करने जा रहा है? तो वो है इंडिया। नेक्स्ट देखिए, 100 साल पहले काशी के मंदिर से चोरी हुई मां अन्नपूर्णा की मूर्ति को किस देश से वापस लाया जाएगा? तो कनाडा से जो है ये इसको वापस लाया जाएगा। ये कल का हमारा StudyGlows क्वेश्चन था कि world desertification and drought day जो है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है, कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो 17 जून को ये ऑब्जर्व जो है वो किया जाता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज आप लोगों के लिए StudyGlows क्वेश्चन है कि अरिग्नार अन्ना जूलॉजिकल पार्क कहाँ स्थित है, जहाँ 9 वर्षीय शेरनी की मृत्यु कोविड 19 से हुई थी। इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर दीजिएगा। और ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत के बड़े जो जूलॉजिकल पार्क है उनकी गिनती में आता है। क्या मुझे आप लोग एक क्वेश्चन का और आंसर कर सकते हैं? भारत का सबसे बड़ा जूलॉजिकल पार्क कौन सा है? वापस से रिपीट करता हूं, भारत का सबसे बड़ा जूलॉजिकल पार्क जो है वो कौन सा है, कहाँ स्थित है, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं। कोई भी क्वेरीज है, सजेशन है आपका, कोई भी इंप्रूवमेंट यदि चाहते हैं तो इंस्टा पर मुझे बेझिझक मैसेज कीजिए। किसी बुक के बारे में पूछना हो, कोई सब्जेक्ट यदि आपको पढ़ने में नहीं आ रहा है तो फिर आप लोग बुक्स वगैरह पूछ सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम होगी तो मुझे पूछिए।
लेक्चर की pdf विद आंसर्स आप लोगों को दीपक इंद्रा ऑफिशियल पर अवेलेबल करवा दी जाती है। वहां से pdf को डाउनलोड करना है और डेली मेरे द्वारा जो क्विज अपलोड किए जाते हैं उनको भी अटेम्प्ट करना है। StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेकर आता है। नॉलेज is power, ये हमारी टैगलाइन है। तो चलिए कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन लेक्चर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.